गुड मॉनिंग फ्रेंड्स इपाट साला की यूटूब चैनल पे आप सभी का मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग आगामी सभी परतियोगी परिछाओं को ध्यान में रखते हुए जेनरल साइंस का जो में आपका बैस से प्रागंब की यह ठीक है और जेनरल साइंस के अंतरगत अभी वरतमान समय में हम लोग केमेस्ट्री और बायलोजी सिस्ट्रम को साथ मिलेके चल रहा है ठीक ना अब देखिए जो हमलोग का बायलोजी का सिलेवस है उसमें जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बाइलोजी के सि और किस्ट मैं आपको पूरह बता चुक हैया हम हम अब देखिए आज टे deepest की पूरी कह के बारे में आज के वीडिव में हम लोग समझेंगे तो चलिए हम लोग सबसे पपने अपने वीडियो को स्टाट करते हैं उससे पहले आपसे छोटा सा्री requested है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए नए जुड रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास में वीडियो को सेर करिए जिससे की और भी अधिक लोगों को इस वीडियो का लाव मिल सकें ठीक है और साथी साथ हमारा जो यूटूब रनने वाला है वह क्या है तो वह है स्वसंद क्रिया क्या है ट्रोपिक यह स्वसंद क्रिया ठीक ना देखो रेस्पिरेशन प्रोसेस आज का हम लोग का में मुद्दा है ठीक है और इसी को में हम लोग को पूरा का पूरा आज समझना है ठीक है ना तो देखिए सबसे पाली की बात ध्यान्द भई कि स्वासन क्रिया जो है इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे इसको समझिए देखिए जब हम लोग मनुष्य के बारे में बात करते हैं मनुष्य के स्वासन की बात करते हैं तो हम पिछले क्लास में आपको definition समझायते स्वासन का स्वासन का actual मतलब सिर्फ य करने के बाद में उससे क्या बना एनर्जी ठीक है तो देखो MON को ग्रहन करके उसकी सहायता से चेन बनने तब का जो स्वाव संद्र ना तो ध्यान से समझी एक यह यह इसमें ही स्वेज़् क्राणों के हम लोक आज पढ़ेंगे इसल्व अग़र अध्यायन के सुविधा के द्रिष्टी से देखें, तो हम लोग में जो स्वासन की क्रिया है, उसको मुखरूप से हम लोग तीन भागों में बाट करके पढ़ सकते हैं, ठीक है? स्वासन की क्रिया को अधेरेन की सुविधा के द्रिष्टी कौन से कितने भागों बाट सकते हैं, तो तीन भाग में, कौन तो देखो इसमें एक हो जाता है आपका बाहस्वसन क्या हो परिवहन क्या होता है यह दूसरा पॉइंट हो जाएगा आपका इसमें ठीज और थार्ड जो स्टीज है उसको आमनों कहते हैं अन्ता स्वासन स्वासं ठीक है देखो एक होगया पबा कर स्थेज है चिन में फूरा का पूरा पूरा स्वासं की क्रिया को ध्यान देना है कि BMW 800 की क्रिया जो है इसमें देखीए में रखा किसको जाता सास आप खीचे oxygen युación को तो सास लेना और सास को छोड़ना यह सास लेना और छोड़ना जो है इसको सिर्फ और सिर्फ हम लोग किसम लखते हैं इसको शिर्फ हमलोग रखते हैं बार है स्वासान्त अब देखिए यह मैं समझेगा बात को सास जब हम लोग खीचे तो फिपडा को कीचें और किच करके काँ पहुचा यह दो फिर जब छोड़ते हैं तो उसके वां यह कहां से पुरा का पुरा इसका प्रोसेस फिपड़े की इंद्धितगुमता है और पुरा पर यहां पर बाहत स्वसन को भूफूस्व्system भी कहते हैं क्या कहते हैं चुलुस परिवान है इसमें आपको दो चीजे मिख से पढ़नँ होगें झाल लग वैसा थोड़ा सा द्धिया है अंता स्वासन जो है यहां पर जैसे हम लोग इसको फुफु स्वासन कर रहा है क्योंकि इसमें जो भी में प्रोसेस कहां हो रहा है फिर फड़ा में हो रहा है इसलिए इसको फुफु स्वासन अब देखो जो अंता स्वासन की क्रिया है तो अंता स्वासन की क्रिया जो है यह म तो देखो ध्यान से समझझो स्वासन की प्रिया को मुख्यरुफ से कितने İs다면 बाढ़ल सकते वहीं स्वाइद सकते वहिक्राइब तो तीन स्वासन कौन बाहए ज़ TCP अब करUS चाहां परिवाहन और अंतर श्वासन के द्मियारे अब देखो by stupid के द्वारा होता है इसलिए इसको हम लोग क्या कहते है फुफु स्वसन कहते है ठेक ना और अंतर स्वसन की क्रिया कोशिका के भित्तर होती है इसलिए इसको क्या कहते है इसे कहते हम लोग यहां पर कोशिकिये स्वसन ठेक ना इतना समझ में गया आप देखो साथ के साथ में और चीज हम आपक कहते हैं यहां पर प्रस्वास क्या कहते हैं प्रस्वास और सास को खीचे उसके बाद में सास को छोड़ते भी है तो सास को छोड़ने की जो क्रिया होती है उसी को कहते हैं उच्वास क्या कहते हैं तो समझ गये बात को ना यानि कि यहां पर निसकर्ष क्या निकला कि जो आपक को का करने का यह उसे उछ्षव है अब देखर गैसों के पर्योहन की अगर बात करें तो इसमें भी आपको ध्यान देना है एक दो जीज़्त Crakled के परिवान के अगर बात कर रहे हैं तो इसमें क्या ध्यान देना है कि देखिए जब हम लोग स्वासन की क्रिया करते हैं तो स्वासन की क्रिया में में हम लोग को दो गैसों पर ध्यान देना पड़ता है एक तो ऑक्सिजन और दूसरा कारबन डाई ऑक्साइड देखिए ऑक्सिजन जो है ऑक्सिजन को हम लोग ग्रहण करके और फिर कोशी किये सोसन हो जाएगा और जो इसे ही कोशी किये सोसन पूरा होगा तो कोशी किये सोसन के पूरा होने के बाद में बनता है क्या कारबन डाइक्साइड तो उस कारबन डाय Just 학ि को कोशिका में ठोड़े छूड़ दे जिएगा उसको कहा तुरीएगा उसको वहां से निकाल तो कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचा आना और कोशिका से निकाल के कारबन डायोकसाइड को फिफडा में पहुंचा ना यह पूरा का पूरा प्रोसेस को हम लोग किसके उतरगत पड़ते हैं गैसों के परिवान का उतरगत ठीक है तो इसमें बात को समझे इसमें क्या हुआ एक बार तो ऑक्सीजन को निकाल के फिफडा से कोशिका में यानि कि इसमें क्या होता है एक तो एक होता है ऑक्सीजन का परिवान क्या होता है और दूसरा इसमें किसका परिवान होता है तो दूसरा होता है CO2 का परिवाहन कौने को हता है CO2 का परिवाहन होता है समझे ना तो देखिए बात को बात को समझे गैसों के परिवाहन का अंतर nov comigo अंच्प्रफराल कम क्या क्या टॉपिक पढ़ना है तो दुगो टॉपिक एक पढ़ना है औशीजन के परिवाहन दूसरका क्या पढ़ना है carbon dioxide का परिवहान ठेके ना इसमें पढ़िएगा प्रस्वास और उच्वास इसमें पढ़िएगा oxygen का परिवहान और carbon dioxide का परिवहान दूगोट अपिक हो गया कौन कौन तो देखो एग हो जो है इसको हम लोग कहते हैं यहां पर um확 आइविए या ठेक न भही यह वह क्या कहते हैं आव्यविए या उनकसी स्वासन जबकी दूसराair जो है उसको हम लोग कहते हैं वाई वी यह या फिर इसी को हम लोग कहते हैं आकसी स्वासन क्या कहते हैं प्लियर है ना तो देखिए टोटल हम लोग को इतना सारा टॉपिक के बारे में इस वीडियो में पढ़ना है ठीक है आप देखो यह पूरा का पूरा जो फ्लो चाट है इसको पहले आप बना और बाद में इसको अपने नोट्स पर उतार लीजिएगा ठीक है चलो जल्दी से इसका स्क्रीन सट लेलो इसके बाद में हम लोग इससे आगे की चीजों को डिसकस करेंगे जल्दी से स्क्रीन सट लीजिए हो गया अब देखो आगे देखते हैं इसको मिटा रहा है हम दख स्वासान ठीकना सबसे जो पहला प्रोसेस है उसको क्या करते हैं बाहे स्वासान बाहे स्वासान की जो क्रिया है इसी को मिटा करते हैं एक्स्टर्नल एक्स्टर्नल एरेस्पिरेशन करते हैं ठेकना अब देखिए बात को समझिए हम बोले क्या कि एक्स्टर्नल एरेस्पिरेशन के अंतरगत हम लोग सीखते क्या है तो दो क्रिया ठेकना एक्स्टर्नल एरेस्पिरेशन यानि कि बाहे स्वासान के अंतरगत सिर्फ और सिर्फ दो ही क्रियाओं को रखा जाता है जिसमें से एक जो है वो समझीए एक होता है मेर ऑक्सीजन को मेर ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन को ग्रहण करना ठेक है ऑक्सीजन को ग्रहण करना पहला चीज हो गया ऑक्सीजन को कुमत करना मुख्वन करना है सम allíका करना में दाव स्वसंत की क्रिया में धेयान देना है कि अंसरगत पड़ते हैं तो औक सिजल युगतवाईव को ग्रहण करना और कारब डाय क्रोसेस्वन के यह क्या किये देखिए हम बोले क्या oxygen युद्वाई हो ब्रहन किये और जो carbon dioxide युद्वाई हो उसको क्या किये बहरी छोड़े ठीकना यानि कि oxygen और carbon dioxide अक्साइड गैस जो है इस दुनों के क्या हुआ तो वातावरन बहरी छोड़े तो वातावरन ने छोड़े और हमारा शरीर अंदर आया तो शरीर में ठीकना तो carbon dioxide और oxygen का वातावरन और शरीर के बीच में क्या होता है आदान प्रदान होता है और इसलिए इसको हम लोग क्या क कहते हैं इसी को कहते हैं गैसो का वीनिम है ठीकना क्या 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 जता है और carbon dioxide को छोड़ा जाता है यानि कि वातावरन और जो शरीर है उसके बीच में क्या होता है गैसो का आदान प्रदान होता है इसलिस्को क्या करते हैं मोग गैसों का वीनीमर्टर т ठीक न अब देखो ध्यान से समझंजू अब बात को समझना है कि देखिए जो यहां पर मेल आप समझ रहे हैं कि बड़ीसेजिण को गणर करना तो ओक्सीजन को ग्रहण करने का जो मिल प्रोसेस है तो ओक्सीजन को खीचे के प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं इसको कहते हैं हम लोग प्रस्वास कहते हैं आपको बताया है न इसको क्या कहते हैं प्रस्वास कहते हैं और ओक्सीजन को ग्रहण करने को प्रस्वास कहते हैं इसक को उच्छुवास को ठीज़ना तो देखो के या प्रस्वास और उच्छुआस बात को समझ Googled एकरा के प्रस्वास क्यों या खरा थी प्रस्वास और उच्छुआस जो है ये दुनों को सम्मिलित रुप से स्वासो छ्वास कहते हैं क्या कहते हैं इसको स्वासो छ्वास कहते हैं स्वासो छ्वास कहते हैं क्लियर है समझ गेना सब लोग इसको क्या कहते हैं स्वासो छ्वास कहते हैं तो बात को समझो समझना है देखिए क्या समझे हैं लोग कि दखिए यहां पर oxygen वीपतवायों को gooan करना क्या कर लाया प्राषबास कर लाया carbon dioxide वीपतवायों को छोड़ना क्या कर लाया उच्वास कर लाया आई दोनों को जब मिला दिये तो क्या कहे 606 कहे यानि कि अब देखो एक चीज और समझा रहे हैं इसके बाद में हम क्या बता हैं कि इस प्रोसेस की स्में होता है, तो ये होता है फेफडा में और फेफडा को करते हैं हम लोग यहां पर ध्यान दीजिये, इसको क्या करते हैं तो इसको कहते हैं फुफुस क्या कहते हैं फुफुस कहते हैं और चुकि बाह स्वासन फेफड़ा में होता है इसलिए इसको हम लोग एक और नाम देते हैं और इसको क्या कहते हैं फुफुस स्वासन इसको क्या कहते हैं फुफुस स्वासन कहते हैं कि सब देखु का सब्लों सब्लों व accepts यहाग इसके आगे की जो किया इसको समझेंगे जल्द से पर इसके इसके डिए से mange political एक ए चुम्हेंट है शुक अगला अगला हम लोग को समझना है यहां पर बाहए स्वस्छन के प्रकार बाह स्वस्छन के प्रकार तो देखिए तो कि अब आपको क्या बता हैं कि बाहए स्वस्छन जो है इन मुख्यता दू चरड में दू श्टिप में पूरा होता है जिसमें से पहिलका जो है उसी को लोग क्या कहते हैं भई तो इसको कहते हैं प्रस्वास कहते हैं और दूसरका जो है उसको क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं उच्वास क्या कहते हैं उच्वास कहते हैं समझ ग अब देखो बात को समझो देखो प्रस्वास के मतलब जैसा कि आप लोग को कुछे दिर पहले बताए हैं कि प्रस्वास के मतलब क्या होता है तो प्रस्वास का मतलब होता है अब देखो यहाँ पे हम आप लोग को एक पॉइंट बताए क्या लिखे हैं हम कि आक्सीजन यूग्त वायू को ग्रहण करना हम यह नहीं लिखे हैं कि आक्सीजन को ग्रहण करना क्यों इसके पीछे का रीजन समझे हो हम लोग के नाक में ऐसा कोई शिष्टम उस्टम नहीं लगा है कि वायू मंडल में से खाली आक्सीजन को छान छान के खीचेगा यानि कि हम लोग जो सास लेते हैं तो उसमें क्या आता है उसमें वायू मंडली हवा आता है और जो वायू मंडली हवा है उस हवा में आप जैसा की जानते हैं कि सबसे जादे मत्रा में क्या होता है तो 78% उसमें पाया जाता है क्या तो 78% उसमें पाया जाता है नाइट्रोजन इसके बाद में 21% क्या होता है ओक्सिजन होता है तो ध्यान से समझिए यानि कि हम लोग क्या करते हैं हम लोग प्योर ओक्सिजन को नहीं लेते हैं जब प्रस्वास की क्रिया में हवा को खीचते हैं तो हम लोग पूरा का पूरा प्योर ओक्सिजन नहीं लेते हैं बनकि क्या होता है समझ गया बात को समझ गया सब लोग इस पर अभी चर्चा करेंगे देखिए इसमें क्या होता है हम लोग ऑक्सीजन यूपत वायू को ग्रहण करना क्या कर लाता है अगर प्रस्वास करते हैं समझ गया ना अब देखो इसके बाद में इसमें जब आये गा तो इसका मतलब क्या हुआ कि carbon dioxide योक्तवायू को मुक्त करना देखो भई इसके कहने का मतलब क्या है कि जतना से लिए है तो उसमें कार्बन डाइक वायू उसको बहर निकलना करना कर लाएक है प्रस्वास और कार्बन डाइक्साइड युकत वायू को छोड़ना कर लाता है उस्वास समझ गया ना अब देखिए बात को यहां पर समझना है पूरा अब यह प्रस्वासित वायू होती है प्रस्वासित वायू तो जो प्रस्वासित वायू है उसका संघटन क्या होता है यानि कि प्रस्वास की क्रिया में जो हम लोग वायू को घीचे उसका संघटन क्या होता है तो देखो, इसका अगर संघटन समझेगा, कि प्रस्वासित वायू का संघटन क्या होता है, तो इसमें आपको ध्यान देना है, कि इसका संघटन जो है, इसमें ध्यान दीजिए, कि सब से जादे, यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या होता है, तो नाइट्रूजन होता है, ना 20% और इसके बाद इसमें ध्यान देना है कि इसमें भी आपका क्या होता है कार्बंड़योकसाइट क्ले अट؟ समस्द गह articulated अंचेस लेते हैं ओकरा में कार्बंड़योकसाइड केतना होता है सॉब रहता हुआ है कि ऑक्सिजन घीच दे हैं ऊक्सिजने खड़ी खीच रहे हो क्या हूं कारबंडायोकसड को भी खीच रहे हो तो पूरा पूरा क्योंगर देखो तो इस वहू — वह फुथ धैंप या यंन कारबंडायोकfish, उसं कि नगिर्प शुटक है और इसका था धो सब से अधिक होगा समझगा है के यह क्या आया सबसे अधिक है यह चीज़ ध्यां रखना है नाइट्रोजन की मात्रा सबसे रहें क्यों करें डेकर एगर अप्र आक सीजन की भी नहीं है कि जब साजम थोड़ीएहा तो पूरे यर यह प् न ह्वार। इसमें क्या करते हैं इसमें आप कार्बन डाई ओक्साइड यूप्त वायू छोड़ते हैं यानि कि एकरा में ओक्सीजन होता है तो देखो इसमें ओक्सीजन की मात्रा लगभग लगभग देखा जाए तो ये 17 परतिसाथ होती है ठेकना 16 से 17 परतिसाथ रख लो 16 से 17 परतिसाथ जो है यह क्या रता है ऊक्सीजन होता है तो अगर को उसे पूछिएगा कि जो उचवासित वायू है या फिर जो सास छोड़ते है तो सास छोड़ी गई हवा में अक्सीजन कितना होता है तो सब तो पहले-पहले जो रूँ लेकिन देख रहे होना कितना होता है 16 से 17 प्रतिस अख्यों ठेक यानि कि देखो एक 20% जो लिया तो इस एक 20% में से मात्र जो है तब कार्बन डायोक्साइड केतना होता है तो देखो कार्बन डायोक्साइड जो है यह इसमें 4 से 5% होता है मात्र समझ गया ना यानि कि अगर आप सास छोड़ी कोई हवा की बात करिएगा तो सास छोड़ी कोई हवा में टोटल कार्बन डायोक्साइड नहीं होता है उसमें स सबसे जादे और चार से पांच परसेंट समझ गए सब लोग पूरा क्लियर ना अब देखो आगे देखता है अब ध्यान से समझ गिए बात को समझ रहा है देखो अब सवाल यह पैदा होता है देखिए कि आखिर प्रस्वास होता कई से प्रस्वास कैसे होता है तो देखो प्रस्वास की क्रिया में ध्यान देना है कि प्रस्वास की क्रिया में देखिए प्रस्वास की क्रिया में जब अपसास लिए ना तो इसमें क्या होता है कि यहां पे आपका जो डाया फ्राम पाय जाता है ऐसे डाया फ्राम समाने तक इसे र पूछ सकता है इस्टेटमेंट तरह के दे सकता है तो देखो तो यहां से ऐसे रहता है गुंबद जैसा होता है समझ गया ना सामान ने वस्था में लेकिन जब प्रस्वास की क्रिया होती है तो प्रस्वास की क्रिया में ध्यान देना है कि जो डाया फ्राम है ध्यान से समझो कि जो डाया फ्राम है डाया फ्राम क्या हो जाता है ये जो है ये चपटा हो जाता है कैसा हो जाता है भई ये चपटा हो जाता है मतलब नीचे की तरफ दब जाता है क्लियर है अभी क्या उपर उठा हुआ है सामाने अवस्ता में क्या होता है उठा हुआ होता है लेकिन जब यहाँ पर प्रस्वास की क्रिया होती है जब आप सास लेते हैं तो इका होता है नीचे की तरफ दब जाता है नीचे के तरफ दब गया, साथ ही साथ जो पसली है, इसमें परिवर्पन क्या हुआ, तो डाया फ्राम नीचे मा दब गया, और जो पसली है आपके सरीर का पसलीयां जो है, तो इसके बारे में ध्यान देना है कि पसलीयां क्या होती है, उपर उठ जाती है, उपर उठती है, क् कि जब रश्वास की करिये गा तो क्या होगा जब सास लिए तो क्या हुआ ढया फरम गया नीचे और पसली गया नीचे और पोसली जो आपके बॉडी का है यह पसली बारो जोडी चुटल होता है तो वक्षिपुहा का आयतण बढ़ता है इसका आयतन बढ़ता है इसका आयतन बढ़ता है। समझ गया काई बढ़ रहा है क्योंकि डायेफ्राम निचवा गया और यह उपरे उठ गया तो पूरा पूरा जैसे इतना मौईशे था इसमें पूरा इसस 다ता हो गया तो तो क्या होगे बीचमें साला आधा यहां से समझे जब और इन अबढ़ गया ऑँस्में उतना हवा नहीं है जतना अब sophisticated आइस्तोंस पुद्धो अगर पूछे कि फेफड़ा में प्रस्वास की क्रिया के दोरान कैसा दाब उत्पन होता है तो देखो इसमें ध्यान देना है कि कैसा निम्न वायू दाब उत्पन होता है ध्यान देना क्या होता है निम्न वायू दाब उत्पन होता है प्रस्वास की क्रिया के दोरान फेफड आपको बताते हैं बातको समझें निम्रवाई को ग्यां अव् gen republic साथ एक चीज और ध्यान देना है कि इस इस हिती में जो फेफडा के जो पेसी है जो है देखिए ये जो पेसी होता है फेफडा के तो इसको हम लोग कहते हैं ध्यान से समझिएगा इसको कहते हैं इंटर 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 कोस्टल पेसी करते हैं इंटर कोस्टल पेसी करते हैं तो इसमें क्या होता है इसमें होता है संकूचन एकराम में क्या होता है भई एकराम होता है संकूचन समझ गया ना तो देखो प्रस्वास की क्रिया के दुरान क्या क्या होता है तो प्रस्वास की क्रिया के दोरान जो डाय फ्राम में नीचे की तरफ दब जाता है और नीचे की तरफ दब के क्या हो जाता है चपटा हो जाता है पसलिया क्या होती है उपरे की और उठ जाती है वक्ष गुआ क्या होता है तो इन दोनों में चुकि ए स्पेस बढ़ गया है यह वाज से हवा क्या हो जाता है अंदर खीचा जाता है तो हवा क्या हो जाएगा अंदर आ जाएगा निम्ने वायुदा बने करण हवा क्या हो जाएगा अंदर की तरफ खीच लेता है फेपडा समझ गए ना अब देखो साथी साथ जो फेपड़ा के पेशी है तो फेपड़ा के पेशी क्या करते हैं इंटर कोस्टल मसल है यह क्या हो जाता है इंटर कोस्टल मसल जो इसमें भी संपूचन होता है अब देखो जितना क्रिया तुम यहाँ पर प्रस्वास में देखे इसी को क्या करोगे उलट दोगे तो प्रस्वास की क्रिया को क्या करोगे उलट दोगे यानि कि प्रस्वास की क्रिया में तुम्हारा डायाफ्राम क्या हुआ है चपटा हुआ है तो उच्वास की क्रिया में ध्यान देना है कि इसमें जो तुम्हारा डायाफ्राम है ये डायाफ्राम क्या हो जाएगा तो डायाफ्राम हो जाएगा फिर से गुम्बद नुम्मा फिसा हो जाएगा बाबू ये हो जाएगा गुम्बद नुम्मा फिसान हो जाएगा तो गुम्बद नुम्मा हो जाएगा समझ गना अरे देखो हैसे था न तो जब प्रस्वास जयाले जब सासवदा खीन तो कहा हो गया नीजमा दपतागा लेकिन जब सास छोड़ेंगे तो क्या हो जायेगा उपर फिर झां यहां इनसे जब ध्यां दिजए कि जब सास छोड़ दिजिये गा जब उच्वास करी एगा तो पसली में क्या परिवर्तं होगा तो पसलियां क्या होगा तो पसलियां जूह हैं तो परी टॉकरιचागा लेकिन इस में क्या जब अब देखो इसके बाद में वक्ष गुहा के बारे में ध्यान देना है कि वक्ष गुहा जो है इसका आयतन क्या हो जाता है तो इसका आयतन जो है वो घटता है जब सांस चोडियेगा तो वक्ष गुहा का आयतन क्या हुआ खथा नीचर आगया अब देखो तो वक्ष गुहा का आयतन उच्वास की क्रिया के दोरान घटने के कारण ही इसमें सवायू क्या हो जाता है बहरी निक हो जाता है समझ गए अब देखो इसके बाद में पूछता है कि वायूदाब तो देखो वक्ष गुहा का आयतन घटता है जिसके कारण यहाँ पे वक्ष तो उच्वास की क्रिया के दरन क्या होता है इसमें उच्छ वायुदाब उत्पन होता है है क्लिर आणा अब देखो इसके बाद में देखिए पेसी तो पेसी में क्या होता है तो इसमें जो हैं प्रसवास और उच्वास आपको समझ में गया था वो आपन कोईयों कोईयों क्लब कोईयों क्यों क। इतना है तो कोåईयों कोईया थिम्रोग रोपान administer आपने सब्सक्रेंस नय्यक्राम सब्सक्राइब शोड़े ऊकरण में औक सिजंग नसीीजिट में उस्ठार विकान कपने ब्रह MIN चेकंछिती हो चाहिताी ह्तु छोड़े जोड़े किआ। अपरे कंछा होता होज हां टुमगा दूह हो पॉपरे उठती है जोड़ते हैं तो अपना स्थान पस המिषा तो नीचे चल जाती है इसके बाद में वक्ष होगया चाहरे आप भीचते हैं तो लिए आपशन ऑच फिर आपने घटाए यह खेचते हैं तो वायुदाब उत्पन होता है फिर फटड़ा वक्षग वहां में जब छोड़िए गा सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम आपको रेगूलर इसका वीडियो अप्लोड करते रहें ठेक ना और आपके पास नोटिपिके पहुंचता रहा है और साथी साथ अपने अधिक से अधिक दोस्त के पास में सेयर करो क्योंकि जितना जो है हमारे यूटूब फैमली के साथ पर जितने लोग जुड़ेंगे उतना ही हमको भी पढ़ाने मन लगेगा ठीक ना अधिक से लोगों को चैनल से जोड़िए ताकि हम सब लोग का जो मेन है महाल एक अच्छा बन पाए ठीक ना तो चलिए जादी से स्क्रीन सट ले लीजिए हो गया सबका स्क्रीन सट हो गया जादी से ले लो भाई कि चलिए अब हम इसको मिठाते हैं देखो अब ध्यान से संजो सब लोग देखो बाबू अब जो है अब यहां पर ध्यान देना है देखिए अभी तक हम लोग क्या सिखे हैं तो अभी तक हम लोग सिखे हैं कि किस प्रकार से में अभी तक हम लोग क्या सिखे हैं कि किस प्रकार से मतलब प्रस्वास होता है और फिर किस प्रकार से उच्छवास की क् होती है यह समझ गया हम लोग आप देखो इसके बाद हम लोग को क्या सिखना है वो चीज समझ गया हुआ कि रुखो तो थोड़ा सब यह और नम जा रहा है विट एक में टूप जब आगो लोग क्या हुआ कि हम लोग प्रस्वास और उच्वास की क्रिया के दौरान क्या देखें कि प्रस्वास में खीच रहा है और उच्वास में छोड़ रहा है अब देखो अब जो अगला हम लोग को में जो stage देखना है वो second stage है और second stage में क्या सिखना है हम लोग को तो second stage में सिखना है हम लोग को गैसों का परिवहन क्या सिखना है गैसों का परिवहन समझ गया ना गैसों का परिवहन अब देखो गैसों के परिवहन के अंतरगत हम आपको क्या बता ह है कि गैसों का जो परिभान होता है यह मुख़रूप से कितना स्टेज में होता है बाबू तो यह होता है दो स्ठेज में सब से पहले पहले हम्लोग अक्सीजन का परिभान से हैं और इसके बाद में दूसरा कैसी नोск तो देखो जो गैसों का परिवहन है इसको हम लोग दू भाग में बाटके पड़ते हैं सबसे पहिला भाग में पड़ते हैं O2 का परिवहन यानि कि Oxygen का परिवहन समझ गया ना और दूसारका जो है यह होता है Carbon Dioxide का परिवहन समझ गया देखो बाबू इस दोनों चीज़ को बारी बारी से हम आपको समझा रहे हैं सबसे पहले जो प्रोसेस से हो हम लोग हेडिंग डाल देते हैं ठेक ना Oxygen का परिवह कि Oxygen का परिवहन हमारे सरीर में किस प्रकार से होता है तो देखो ध्यान से समझ गयसों का परिवहन के पूरा का पूरा अगर बात करिएगा तो ध्यान से समझिए यह पूरा का पूरा जो गयस है इसका परिवहन किसके माध्यम से होता है तो रक्त के माध्यम से होता है कोची कोई से होता है सबसे पहले हमंग औक सीजन के परिवहन की बात कर रहा है डेखिए औक सीजन का परिवहन जो है यह रट में उपस्थित दो प्रकार के component के द्वारा होता है समझिए oxygen का परिवान कितने प्रकार के component के द्वारा होता है तो दो प्रकार के component के द्वारा होता है जिसमें ध्रान दीजिए एक होता है RBC एक क्या होता है RBC और एक होता है रक्त plasma क्या होता है बाबू एक होता है रक्त प्लाजमा चुकि देखो ओक्सीजन जो है जल में कम घुलन्सील होता है इसलिए इसका मैक्सिमम जो किसके माद्रियम से किया जता है तो maximum ठ्राजब के द्वारा किया जता है जबकि थोड़ी ब equally मात्रा में इसका transportation किसके द्वारा किया जता है तो रक्त प्लाज्मा के द्वारा किया जता है क्योंकि रक्त प्लाज्मा क्या है तो रक्त प्लाज्मा में जल की मात्रा अधिकेर होती है ठीक ना और RBC में क्या पाय जाता है वो हिमोगलोबिन तो देखो RBC में पाय जाता है एक पिगमेंट जिसको कहते हैं हम लोग हीमोगलोबीन क्या कहते हैं हीमोगलोबीन कहते हैं समझ गया ना RBC में क्या पाया जाता है तो RBC में पाया जाता है हीमोगलोबीन और इसी हीमोगलोबीन के द्वारा हम लोग देखें तो इसी हीमोग्लोबीन के द्वारा क्या होता है? ओक्सीजन का परिवहान होता है मेन समझ गा ना? आप देखो इसको संधाएंगा तो देखिए जो हीमोग्लोबीन के द्वारा जो मेन रख्त का परिसंचरण किया जाता है तो लगभग 98.5% जो ओक्सीजन है तो वह करता आपका यहां पर हीमोग्लोबिन ठीक है लेकिन लगभग एक दस्मलों 5% जो है ध्यान से समझेए एक दस्मलों 5% जो आपका ऑक्सीजन है उसका परिवान कौन करता है तो उसका परिवान करता है रप प्लाजमा समझ गया ना एक दस्मलोब 5% oxygen का परिवान कौन करता है रप प्लाजमा करता है आप देखो बात को समझेगे इतना समझना गया है आपको इसके बाद में ध्यान देना है आपको थोड़ा सा देखिए जो हीमोगलोबीन है हीमोगलोबीन के साथ ही का कर रहा है आप आंप है 98.5% कभी-कभी यह बनता है कि वह यह हीमोगलोबिन के साथ है यह कैसे परिवान होता है ऑक्सिजन तो देखो हीमोगलोबिन जो है हीमोगलोबिन तो हीमोगलोबिन जो है इसके साथ में ऑक्सिजन जुड़ता है ठेकना हीमोगलोबिन के साथ में कौन जुड़ता है ऑक्सिजन और पर कि क्या बनाता है ऑक्सी हीमोग्लोबीन बनाता है समझ गया ना यह क्या बनाता है बाबो यह बना देता है ऑक्सी हीमोग्लोबीन ठीक है इतना समझ जागा ना इतना क्लियर हो सबका देखो यह क्या बनाएगा हीमोग्लोबीन के साथ है मिलके क्या बनाएगा ऑक्सी तो अगर आपसे पूछे कि ऑक्सीजन का परिवहन किस रुप में होता है? और यह ओक्सीजन जा करके और हिमोगलोबिन के साथे जुड़ जाता है तो oxygen plus hemoglobin कोई क्या करते है oxy hemoglobin करते है ठेक है इसका formula आप लोग देख लिए आप देखो थोड़ा सा बात को समझो hemoglobin के बारे में दो तिन fact आपको बता दे रहे देखिए hemoglobin जो है ये मूल रूप से अगर देखा जाए तो मूल तो जो है ये नीले बैंगनी रंग का होता है कोई सा होता है बैंगनी देखिए बहुत जगा आप लोग पढ़े होंगे कि hemoglobin के रंग क्या होता है लाल तो देखो लाल इसका रंग मूल रूप से नहीं होता है इसका मूल जो रंग होता है हिमोगलोबिन का वो कैसा होता है बैंगनी होता है हिमोगलोबिन का मूल रंग कैसा होता है बैंगनी होता है लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन से मिलता है ठीक ना तो ऑक्सीजन से जैसे ही मिलने गा तो ऑक्सीजन से मिलने के बाद में ये कैसा हो जाता है ये जो है ये चटकदार लेकिन इसमें जैसे ही oxygen मिल जाता है तो oxygen के मिलने के बाद में इसका रंग कैसा हो जाता है लाल हो जाता है ठीक है ना अब देखो लोगे देखो हीमोगलोबीन चोड़ा है यह यह जो है एक आयरन घटक और प्लॉस में यहां पर गडलोबीन नाम का प्रोटीन किया यह आपका यहां पर घटक है और यह जो ग्लोबिन है ग्लोबिन क्या होता है बाबू यह होता है आपका यहां पर प्रोटीन तो यह आईरन यानि कि आईरन और लोहा और जो ग्लोबिन प्रोटीन है तो इन दोनों से मिलकर ही कौन बना होता है इस दोनों के मिला के बना होता है में यहां पर हीमोग्लोबिन औक हैं पर औक परिवहन होता है यह कैसे होता है तो पर अब आपको हम और पहुंचता है यहीं बात हम आपको समझाने जारा है देखो होता क्या है कि जैसे हम आपको बताये थे कि एक होता है फेफडा ठेक ना बाबू लॉंग्स इस फेफडा में पाया जाता है वायू वायू कोस फेफडा में क्या पाया जाता है वायू कोस पाया जाता है समझ गया ना फेफडा में पाया जाता है वायू कोस अब देख तो रोक्त के सिखा यह सबसे पतली सबसे कॉम व्यास की रक्त वाहिनिया होती है ठेक ना तो अब देखो जो रब रहा रहा है तो प्रवा-डवा में पाये जाता है तुम्हारा रक्त के सिखा में क्या पाई जाता है बाबू रक्त पाई जाता है और हम आपको बताए हैं कि जैसे ही आप प्रस्वास की क्रिया करियेगा तो प्रस्वास की क्रिया में ऑक्सीजन यूगत वायू को भीच घांच के फेफडा में पहुचा देते हैं और फेफडा में कहा आपको यहां पर ओकिजन और रत में क्या है रत में है आपका यहां पर हीमो ग्लोबीन समझ गए ना आप देखो तो यह जो है रत में हीमोगलोबीन और यह औक सीजन यी दूनों मिल जूल के और बना देता है काउची जो हें आखी ऑक्सी हीमोग्लोबिन लगा रक्त के सिक्हां में और वायू को में ओक्सिजन उप्रेट गाइग के सिक्या में विशरन की क्रिया के द्वारा पहुंच आता है रक्त के सिका में उपसित रक्त में और रक्त के साथ मिलके क्या बना देगा यहां पर अब देखो यह जो रप्त के सिखा है यह रप्त के सिखा आगे चलके और बनाती है यहाँ पर ध्यान दीजिए रप्त के सिखा जो है रप्त के सिखा के माध्यम से यह पहुंचता है फुप्फूस सिरा में कहा हमाँ चेप्टर के दौरान यह पूरे डिटेल आपको हम बताएंगे ठेक ना तो रप्त केसी का से कमा पहुंचता है फुफुस सिरा में और फुफुस सिरा से कमा पहुंचता है यहां पे हरीदय में कहां पहुंचता है बाभू तो फुफुस सिरा से यह पहुंचता है हरीदय में ह किरदय से कहां पहुचेगा माहा धामनी में और माहा धामनी से पहुच जाता है जो धामनी होती है सरीर में तो धामनी में और देखो ध्यान से समझो माहा धामनी जाके आगे कलचिम बढ़ जाती है धामनी में ठीक ना और धामनी जब आगे बढ़ती है और धामनी जब उतक मे प्रव्यस करने के बाद में धहमणी कि से बढंग जाती है ये बढ़ जाती है धहमानिका में परवेस्थ करेगे तो मोज़ा टो यह जो यह आपफ के पहुंच गया पर ड़ा मनिका में धह मनिका आगे चल के बढ़ जाती है रक्त के सिखा में काउचिन बढ़ जाती है बाबू रक्त के सिखा में समझ गया ना रक्त के सिखा में और यह जो रक्त के सिखा है तो रक्त के सिखा के एनियों को सिखा है खेगा इसके एनियों को सिखा है और फिर इसके एनियो को सिखा है और फिर इसके एनियो को सिखा है तो देखो ध्यान से समझो यानि कि रखत के सिखाए जो है वो direct किसे चुड़ी होते हैं को सिखा से तो देखो यहां पर बन गया पुरे बोरडि में सप्लाइ करती है सुधरक्त को देखो जोना में ऊक्सीहिमोगलोबिन बन गया तो यूग तो रक्त कोई कहते हैं सुधरक्त को तो हिर्दै से कहा चलगा महाधमनी और अक्सि से जुड़ी होती यह कुछीकाओं से समझ गहां तो रख्त किसका किसे पूसीखाओं से अब देखो जैसे ही औक्सी हमोगलोबीन रख्त किसिका के मात्यम से पूसीखाओंके कौन्ठयक्ट में आता है तो यहाँ पर जो यहाँ पर आप देख पा रहा है HbO2 य mayonnaise amoglobin तो यह ग司लोबी फिर से क्या रोएक हो जाता है। यहाँ पर ब्रेक होता है को लयह कार चल जाता है और ऑपा टोट कारेगा और यहाँ पर पहुंचने के बाद भाद में की बाद में क्या करेंगा कार डा यहां तक यह प्रोसेस बताएं सब क्या है आपका seusuf ऑक्सीजन का परिवान बताइए ऑक्सीजन का परिवान जो है यह किस रूपने होता है तो ऑक्सीजन का परिवान है वो किस के द्वारा होता है तो आर्बी सीम उपस्तित हिमोग्लोबीन के द्वारा है हिमोग्लोबीन के रंग द्रग मुल रूप तौब आनी अँटा है औक्सिजन के आडवा चरग मेंगो ओक्सिजन जोड़ने के छमता होता है 44 जोड़ने परिवहान होता है कि समय सबसे सब से पहले पहले क्या होगा वायूक कोस में है oxygen रख्ट केसिका में है यहां पर हीमोगलोबिन रख्ट वाला यह दोनों मिल करके बना देता है दोट जाता है तूटे का तक फिर से क्या बना दगा ? हीमोग़ Abi और ओक्सीजन. तो हीमोग़ोबिन अपना इसमे रअ गया हृक्त में, ऑक्सीजन बड़ी निकल गया ! फिर यह Oxygen पिर कहुंद च जाएगा ? फिर यह Oxygen निकल करके फिर कहाँoser जाएगा ? कोशिक्य करने के बाद में बना देगा एटीपी उर्जा बनाएगा ठीक ना और साथी साथ क्या बनाएगा कार्बन डाइओकसाइड क्लियर है समझ वागा ना चलो देखो एतना चीज के जल्दी से स्क्रीन सोट ले लो इसके बाद में इस से आगे देखेंगे की चीज बता रहा है लेकिस को मिठका रहा है आक सीजन के परिवाद आपको पूरा का पूरा हम समझा दिये समझा दिए ना अब देखो इसके बाद में आगे की कहानी को समझो आप लोग इसके बाद में आगे के कहानी समझो देखो तो आगे की जो कहानी है उसमें समझे अगला हम लोग को हेडिंग क्या होगा कारबन डाई उक्साइड का परिवहन क्या होगा कारबन डाई उक्साइड के परिवहन तो कारबन डाई उक्साइड का कैसे परिवहन होता इसको आप लोग समझे ध्यान से दखिए कारबन डाई उक्साइड चुकी ध्यान दीजिए कि ये जल में अधिक घुलंसील है, जल में क्या होता है, ये अधिक घुलंसील होता है, तो चुकी ये जल में जादे घुलंसील है, इसलिए इसका परिवाहन जो है, वो सिर्फ और सिर्फ हीमोगलोबिन के द्वारा नहों करके, बहुत सारे माध्यम के द्वारा होता है, ठीक सबसे पहला इसका जो परिवान होता है वो होता है यानि कि कारबॉक्सी हीमोग्लोबिल के रूप में सबसे पहला नमबर कि यह जो कारबन डायोक्साइड है निकल के कहा जाएगा वहीं से रह्क्त के सिखाएद्स अ जाता है और में क्या है तो ह्यमोग्लोबिन भी आ उसमें प्लाजमा भी ये सब है उसमें तो देखो ये क्या करता है कि कार्बोक्सी हिमोग्लोबीर के रुप में भी इसका परिवहन होता है तो आपसे प्रस्न पूछेगा कि कार्बोक्सी हिमोग्लोबीर जो होता है तो कार्बोक्सी हिमोग्लोबीर के रुप में कितले परसेंट कार् क्रीवाइब डगभान नाखिए उसका परिवान किस होता है तो इस किसे होता है तो देखिए इसके बाद में ध्यान देना है कि इसका जो यूज है देखिए इसका ध्यान देना है कि यह तो हो गया यहां पे आपका जो है कार्बोक्सी इमोग्लोबिल के रुप में दूसरा जो इसका परिवहन होता है यह कार्बोनिक अमले के रुप में होता है कार्बोनिक ऑम्लेक के रूप में. ठेकए ना, कोची क 1500 होता है, कार्बोनिक doesn't Ond देखो कोज अध्योसे ज्ञान से जो जएसे देखो जब रॉल्ट में गया टो रग्त में क्या गया है, कार्बन डय ऑक्साइड. और रखम उपस्थित क्या होता है, प्लाज्मा होता है, क्या दुशारका में तो लोग बता रहा है तो रख्ट प्लाज्मा में जो है तो उस एच्टू के साथ है मिल जाता है और मिल के बनाता है है तो देता है तो बना देता है एक और लोग क्या कहते हैं बाबु इसको कहते हैं कारबोनीं ना कारबोनील औल करिवाण हो गया और कारबोनील और परिवान और कार्बोनील अमले के रूप में आपको ध्यान देना है कि कार्बोनील अमले के रूप में लगभग साथ परसेंट जो है लगभग कितना परसेंट तो लगभग साथ परसेंट जो कार्बन डायोकसाइड है तो उसका परिवहान शरीर में किस रूप में होता है तो कार्बोन इसके बाद में इसका परिवहान यह होता है बाई कार्बोनेट के रुप में काउची के रुप में बाई कार्बोनेट के रुप में तो यह बाई कार्बोनेट के रुप में देखो कई से बात को समझे देखो बाई कार्बोनेट के रुप में कुई से होता है तो बात को समझे सब्सक्राइब आफ पाले जो कार्बोनील अमल अब बना दिया अब जो कार्बोनील अमल है बभूल तो समझार फिर क्या हो जाता है कि जब भी कोई लवन शोडीयम को लेका, और स्जोडियम को लेका, solidarityमु 2, और शात्य शात्य के बनाएंगर तो देखो डिख़ो को सलत सकते आदिगा एस तुप्आ थeffective के चम्ठ देने के तरह से में ध्यान देना है कि देखो पधिल कि इसको समझे लाँ है थाही में तुमका वाका री लवन मतशी explained देखो सबसे परेपर ध्यान दो कि जो H2CO3 तुम्हारा है तो यह क्या होता है कि H प्लस और H प्लस और कौची में CO3 माइनस आयन में टूट जाता है और यह जो तुम्हारा यह क्या करता है कि रोग्त में उपस्षित जो धातवीक पर मानू है झो खनीज लवन के रूप में पाए जाने वाले धातवीक परमानु कोई का करेगा अपना साथे खीच लेगा और खीच के बना देगा धात्विक में जो है यहां पर कार्बोनेट बाइकर्बोनेट बना देगा और फिर उसके रुप में क्या हो जाएगा ही सरीर से बाहर निकल जाएगा ठीक ना आ जाएगा फ्रेपडात का जाएगा अब देखो ध्यां से समझगो तो होता किप्रोशन पूचेगा कि कि परिवहन बाइकार्बोनेट के रुप में होता है हमारे सरीर में लगवथ्वथे ynुँभा यहांपे कार्बं डायॉकसाइड है उसका परिवहन होता है ऐन टुन अब करिवहन होता है इस लाइक आगे इसके बाद में आपको ध्यान देना इसमें और ध्यान रखने चाउता मेफोड डियान देना है कि बाकी जो भी आपका जो कारबंद ययोकस्टाइड यह cent द कारबामीन कार्बा मीन कर्मा जो है योगी कर्वामीन के रुप में इसका परिवान होई ठीक का तो कंपामीन योगी रुप में ध्यान देना है करम योगी को बिपूछे का कि क्यतना परस the car में योगी के रूप में ध्यान देना है कि यह बहुंचे रूप में कार्बमील योगी के रूप में यह मैक्सिमूं जो है 23 परसेंट तक हो सकता है अब देखो एतना चीज समनी के पुछा गया ना यह सब्सक्राइब देखे इसमें कि को असुध को लेकर चलता है तो यह एक तरफ से जुड़ा होता है तो एक तरफ से जुड़ा होता यह सीरीका से समझ अना को में आपको परिवाला चेप्टर पढ़ाएंगे तो उसमें बताएंगे तो सब सब सब् assist में पीजिका से रक्ट के सिका में जैसे ही इसा बन गया तो बनने के बाद में उस रखत को क्या करते है और सुध रखत जो हे यहां पर रुक्त के सिका से निकल एका आए सिरिका में सिरिका से भी निकलता है और सिरिका से निकल के पहुंचता है यह सिरा में सिरा से पहुंचता है महा सिरा में का पहुंचता है बबू महासीरा में महासीरा से यह पहुंच जाता है देखो महासीरा से पहुंचता है यह यहां पर हिर्दय में का पहुंचता है और हिर्दय से यह पहुंच जाता है करमा हिर्दय से पहुंचता है देखो एक पाए जाता है हिर्दय में फुफूस ध्वामनी पाया जाता है ठीक ना तो ही अपाइब फूफुस धमनी के माध्यम से पहुंच जता है ठीक और फेफडा में जाका फिर से क्या हो जाएगा जाएगा जवन जवन जईसे ज़िसे गया है सोब जो है सब में से कार्वण डियोचाट क्या प्रसे टूट जाता है कि यह जो यहां पर जाने के बाद में यहां पर जो ऑप कर्वक्सी हेमोग्लोबिल यानि कि में चुम्हारा यहां प्रपड़ा के वाईव कोस्ट में ठेक इसके बाद में यहां पर तुम्हारा चल जागा तो तुम्हारा चल जागा वाईव कोस्ट में तो घूपड़ा चल जागा चुल से तो इस तरह से पुरा पूरा जो भायू कोस्ट में पहुंच जाता है और को समझ में आ गया होगा अगर सब कुस्छ समझ में आ गया है तो एक बर वीडियो कुल लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो चैनल सुप्सराइब कर दीजिएगा divided